स्वागत दोस्तों आपका हमारी चैनल पर और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ रसायन विग्यान के 20 प्रस्ट जो आपके एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महतपूर हो सकते हैं तो यह question important है इसलिए मैं यह कहूंगा कि आप लोग एक copy ले लेंगे और जैसे कि मैंने पहला condition कराः अप-option करेंगे बहले का दूसरा question कराः आप लोग दूसरे का option टिक कर लेंगे सब іalerनगे और जो copy पे एक से 20 द्यावकिन्टी लिखे रहेंगे उस copy पे अपना answer पर टिक करते रहेंगे कि हाँ मैंने पहले का ये option किया था दूसरे का ये option किया था और लास्ट में जब वीडियो खतम होगी तो comment section में मुझे आप लोग ये बताएंगे कि आपने इन 20 questions में से कितने questions का answer सही किया है मतलब कि आप लोग अपने आपको mark करेंगे कि हाँ मैंने इतना question जो है सही किया है मेरी इतनी तयारी हुई है ठीक है तो चलिए question जो है वह हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला question है कि मीथेन को जलाने पर क्या होता है कार्बन मोनो ऑक्साइड निकलती है कार्बन राक अधिकांश विस्फोट होते हैं हवा के साथ मीथेन के मिस्टर से ऑक्सिजन के साथ नाइट्रजन के मिस्टर से एसिटलीन के साथ ऑक्सिजन के मिस्टर से या फिर इथेन के साथ कार्बन डाय ऑक्साइड के मिस्टर से तो खदानों में अधिकांश विस्फोट किस कारण ह होते हैं हवा के साथ मीथेन के मिसर्ड से जो है वो खदानों में अधिक्रांस विस्फोर्ट जो हो जाते हैं ठीक है तो इस वीडियो में explanation नहीं होगी क्यूंकि इसमें questions किये जाएंगे explanation live class में और लाइब क्लास में होती है एक्स्प्रेशन और साथ ही अगर आपको इन सभी वीडियो के एक्स्प्लेशन चाहिए तो हम लोग का पेड़ क्लास है नमबर है ये है 75, 25, 81, 88 और 38 है इस नमबर पर आप लोग कॉल करके जानकाई ले सकते हैं सबी वीडियो के explanation फुल ट्रिक्स के साथ दिये का हैं तो तीसरा question है carbon dioxide के अलावा अन्य greenhouse gas कौन सी है chlorine, fluorine, carbon dioxide, chlorofluorocarbide carbo, fluorocarbide या फिर chlorofluorocarbide तो carbon dioxide के अलावा greenhouse gas कौन सी है तो वो है chlorofluorocarbide है ठीक है कौन सी कहें तो chlorofluorocarbide नहीं होगा इसमें chlorofluorocarbond होगा C वाला नहीं, D वाला option से होगा इसमें से अगला question है C, F, C का पूरा नाम क्या है chlorine, fluorine, carbon dioxide, chlorofluorocarbide carbo, fluorocarbide या फिर chlorofluorocarbond C, F, C का पूरा नाम क्या है chlorofluorocarbond है ठीक है अगला question क्या जाए chlorofluorocarbond अगला question है फ्रियोन से, क्लोरो फ्लोरो कार्बन को अन किस नाम से जाना दाता तो वो है फ्रियोन अगला कोशन, HCFCS का विस्तार है, मतलब कि इसका फुल फॉर्म का है high density chlorofluorocarbon, hydro chlorofluorocarbon, hydrated chlorofluorocarbon या फिर heated chlorofluorocarbon, तो जो HCFC का विस्तार है वो है hydro chlorofluorocarbon, HCFC का विस्तार मतलब कि HCFC का full form क्या है hydro chlorofluorocarbon है, अगला कुशन है निमनलिकित में से कौन सा सामान प्रशितक घरेलू प्रशित्र को के रूप में प्रयोग किया जाता है फ्रियोन, नियोन, oxygen या फिर इन में से कोई नहीं, तो option कि कौन सा से होगा A option से होगा, कि सामान प्रशितक घरेलू प्रशित्र को के रूप में प्रयोग किया जाता है तो ये question की definition जरूर जाएगी आपके पास, इसका मतलब है कि freeze में कौन से gas होती है अगला question है कि Ethan gas का स्वाद थोड़ा होता है जो Ethan gas से उसका स्वाद कैसा होता है, कड़वा, खटा, मीठा या फिर नमकीन तो option कौन से होगा, गवाल option से होगा कि मीठा होता है Ethan gas का स्वाद कैसा होता है, मीठा होता है अगला क्वेशन है कि गर्म हवा के गुबारों में कौन सी गैस प्रयूक्त की जाती है नाइट्रोजन, कार्बन डाय ओकसाइड, हिलियम या फिर प्रोपेन तो गर्म हवा के गुबारों में कौन सी गैस प्रयूक्त की जाती है तो वो गैस होती है प्रोपेन होती है मेथे, न यह सब ट्रिक्स है और यह सभी ट्रिक्स आपको दिए जाहेंगे और यह चेप्टर जितने के आपके स्लेवस में हैं और साथ में फिजिक्स के भी 24 चेप्टर जितने आपके स्लेवस में हैं सबका फुल एक्स्प्लिनेशन के साथ ट्रिक्स के साथ सभी वीडियो आपको दी जाएगी और साथ में 80, 80 और 38 है ठीक है तो इस नमबर पर आप लोग कॉल कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी तभी प्रेट क्लास जोइन करेगा अगला कोशन आप लोग करते हैं जब दूद खटा हो जाता है तो उतपादन होता है किसका लेक्टोज का सलिसलिक एसिड का लिनोनिक एसिड का या फिर लेक्टिक एसिड का तो ऑप्षन इसमें से कौन सा सही होगा कितने लोग lactose मार के आ जाएंगे लेकिन गलत हो जाएगा lactic acid से होगा कि जब दूद खटा हो जाता है यानि कि जब दूद दही बनने की अवस्था में जाता है तो उसमें किसका उत्पादन होता है तो lactic acid का उत्पादन होता है जिसमें lactobacillus enzymes होते हैं जो दूद बनने में मदद करते हैं दही बनने में मदद करते हैं फोटोग्राफी में कौन सा अमल प्रयोग किया जाता है औक्जेलिक अमल, फॉर्मिक अमल, साइटरिक अमल या फिर acetic अमल तो option कौन सा योगा आग्जेलिक अमल कि पत्री का निर्वान करने वाला सरवादिक सामाने योगिक है तो अप्चिर्ट कौन सा होगा कैलिशिक ऑक्जलिट वाला श्रीक है अगला कोशिशन निम्बू का खटा स्वाद किसकी मौझूदगी के कारण होता है औक्जेलिक अमल, एसेटिक अमल, लैक्टिक अमल या फिर साइट्रिक अमल तो सभी लोग जानते हैं लगबग जिसको नहीं पता है तो आप अपनी कमेस्ट्री जो है वो और अच्छी स्ट्रोंग करिए तो इसमें बोलाए कि निम्बू का खट्टा स्वाद किसकी मौजूदगी के कारण होता है तो वो होता है साइट्रिक अमल के कारण जैसे कि निम्बू हुआ खट्टे जो फल होते हैं उसमें कौन सा अमल होता है तो साइट्रिक अमल होता है जेनरली, तो option होगा डीवाला साइटेरिकमल खटे फेलो में क्या होता है साइटरिकमल, लैक्टिकमल, आग्जरिकमल या फिर फोर्मिकम्ड जैसा कि मैंने अभी जिश्ट उपर बताया था कि खटे फेलो में जेनरली कौनसा अमल पाये जाता है तो वो होता है citric aml, जैसे कि निम्बो हुआ, संत्रावईन सबों में कौन सा अमल पा जाता है, citric aml पा जाता है, अगला question है, निम्नलिकित में से कौन सा अंगूर में पाया जाने वाला मुख कार्बनिक aml है, तो बताईगे यहाँ पे जो अंगूर है, अंगूर में पाया ज जरूरी होगा, तो अंगूर में पाया जाने वाला मुख के कार्बनिक aml क्या है, टार्टेरिक aml है, ठीक है, अगला question, निम्नलिकित aml में से किसको बेकिंग पावडर के निर्माड में प्रयोग करते हैं, आउक्जेलिक aml, लैक्टिक aml, बेंजोइक aml, या फिर टार्ट तो ऑप्शन कौन से से होगा इसमें से, अभी बेकिंग पावडर के निर्माड में उप्योग करते हैं, किसका, किस हमल का, तो टार्टेरिक aml जो होता है, उसका उप्योग हम बेकिंग पावडर के निर्माड में उप्योग करते हैं, ये सभी question आपको explanation के साथ, tricks के साथ दि परिमारजन में क्या रहता है, पेट्रोलियम एथर, एसिटोन, बेंजीन या फिर, एसिटिक aml, तो नाखुन पॉलिष परिमारजन में क्या रहता है, पेट्रोलियम एथर, एसिटोन, बेंजीन या फिर, एसिटिक aml, तो option कौन से सा योगा इसमें से, एसिटोन होता है, उ सबसे पहले कार्बनिक योगिक जो है वो कौन सा बनाया गया था फार्मिकमल, ST कम ले, यूरिया या फिर मीथेन तो पूछा है कि प्रयोग साला में बनाया गया था, प्रयोग साला में संसलिसित किया गया था, तो option होगा, यूरिया, यूरिया जो है, वो सबसे पहले बनाया गया था कार्बनी के होगी एक प्रियोग शाला में ठीक है याद रखेंगे अगला कुशन करते हैं जो की इस वीडियो का लास्ट कुशन होगा निमलिकित में से किसमे दरविमान की दिश्टी से अधिक्तम प्रतिशत नाट्रोजन पाया जाता है अमोनियम है सब कुश explanation के साथ है तो आपको लेना है तो आप लोग इस नंबर पर call करेगा 75, 25, 81, 88 और 38 पर call करके पूरी जानकारी ले सकते हैं तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद और comment section में मुझे ये बताएंगे कि आपने 20 questions में से कितने questions का answer और ट्रिक किया है और साथ में ये भी बताएंगे कि आपको ये वीडियो कैसे लगी ये questions कैसे लगे explanation कैसे लगे comment section में जबर बताएगा मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद